नमस्कार, आप देख रहे हैं Jansatta डॉट कॉम। नजर डालते हैं आज की मुख्य खबर पर। हिजबुल मुजाहिदीन के आतंकी Burhan Wani के मारे जाने के बाद Kashmir में फैली हिंसा के कारण आज स्थिति लगातार सातवें दिन तनावपूर्ण रही। बुधवार को जारी हिंसा में दो और लोगों की मौत हो गई, जिससे मरने वालों की संख्या बढ़कर सैंतीस हो गई है। श्रीनगर, अनंतनाग, कुपवाड़ा और पंपोर सहित कई इलाकों में अभी भी कर्फ्यू जारी है और घाटी के बाकी इलाकों में लोगों की आवाजाही पर पाबंदी है। Kashmir में लोगों का जीवन अस्त व्यस्त हो गया है और खाने पीने के सामान की कीमतों में महंगाई हो गई है। जम्मू Kashmir की मुख्यमंत्री Mehbooba Mufti ने घाटी में हो रही हिंसा और हिंसा में मारे गए लोगों की मौत पर गहरा दुख जताया है और घाव भरने का वादा किया है। Burhan Wani की मौत के मुद्दे को संयुक्त राष्ट्र में भी उठाया गया। संयुक्त राष्ट्र में भारत के राजदूत Syed Akbaruddin ने कहा कि Pakistan आतंकियों का गुणगान करता है और दूसरों के भूभाग के लालच में आतंकवाद को सरकारी नीति के तौर पर इस्तेमाल करता है। देश और दुनिया की और अधिक खबरों के लिए देखते रहिए Jansatta डॉट कॉम।